तो s की अगर आप value देखोगे, तो s की value क्या आ रहा था? 2 आ रहा था, ठीक है? अब इसका a से न अगर हम देखेंगे, तो यह होता है a upon a into 1 minus r to the power n over 1 minus r. यही होता है भई? और अगर इसको आप देखोगे, तो a की value 1 हो जाएगी, 1 into 1 minus r की value 1 by 2 है, तो 1 by 2 का power आपको मिल गया कितना? n divided by यह हो जाएगा 1 minus 1 by 2. तो this will be 2 times of, क्या मिलेगा आपको? 1 minus 1 by 2 का power n हो जाएगा. अगर 2 से multiply कर देंगे, तो यह 2 minus 1 by 2 का power n minus 1 हो जाएगा भई. यह क्या हो जाएगा? n minus 1. अब आपको दिया हो कि s minus sn जो है, this is less than 1000. s की value 2 आया है, 2 minus 2, यह minus minus plus हो जाएगा. this will be 1 by 2 का power n minus 1 and this is less than 1000 था, sorry. less than 1000 और अगर आप इसको यह cancel कर लोगे और दोनों तरव रेसीप्रोकल ले लिजिए, तो 2 का power n minus 1 जो होगा, रेसीप्रोकल लेने पर inequality रिवर्ट हो जाएगा और यह 1000 आ गया. अब देखेंगे, इसका nearest जो अगर 2 के power में देखेंगे, तो 2 का power, यह 32 का जो square होता है, वो होता है 1024, यानि कि 2 to the power 10 हो गया, यह 32 का power 5 into 2 का power 5, यानि कि n minus 1 की जो value है, वो उसके पहले होनी चाहिए भई, देखेंगे, कहरा है कि n जो है, 1024 जो है, 1024 वो क्या होगा, 1000 से क्या है, बड़ा है, तो obviously n minus 1 जो है, वो greater than होना चाहिए, 10 से, तो n की जो value होगी, greater than 11 हो जाएगी, यानि कि list number पूछ रहा है, तो 11 हो जाएगा, ठीक है, 12 नहीं होगा, क्य होटा वाला ही चाहिए, ठीक है, तो इससे कम value मिलेगा, तो 11 जो होगा, वो answer हो जाना चाहिए, सभी को समझ में आया क्या, गुड, चलिए, नेक्स कोशन देख लेते हैं, नेक्स कोशन कह रहा है, कि, ये वाला कोशन कितने लोग बनाए हो, कोशन नमर्टेन कह रहा है, कि, तेन, sorry, 52, question नमरr 52 कह रहा है, कि, the area of triangle formed by the joining the origin to the point of intersection of the circle, to the line एंड इस एंड इस तू नहीं 52 52 कितने लोगों ने किया था सभी लोग reply कीजिए तो जितने लोग है कितने लोग हैं भाई छे लोग जोइन किये हुए हो रिप्लाई कीजिए तो नहीं किये थे चली यह question बहुत आसान है यह हो जाना चाहिए था करें कि कि कोई सर्कल है कि देखें 52 नंबर 52 कह रहा कि भाई कोई एक सर्कल है सर्कल का रेडियस जो दिया हुआ है आर यह सर्कल का एक्वेशन है एक स्क्वाइर प्लस वाई स्क्वाइर इकवर्स तू तो टेन डैट मींस रेडियस जो होगा वह डैट उन्दर 10 हो जाएगा रूट अंडर 10 कि कोई लाइन जो है यह इसको क्या कर रही है αिए कर रही है design कभी correction दिया हूआ है ठीक है एक यह वाला point दिया हुआ एक यह point पर intersection हुआ है और एक इस point पर intersection हुआ है अगर इसको हम origin से join कर देते हैं origin से join कर देते हैं ठीक है तो यह point of intersection आपको निकालना पड़ेगा और साथ ही साथ यहां से perpendicular draw कर दीजे line का equation थोड़ा सा देखे तो line का equation हमें दे रखा है root under 5x plus 2y equals to 3 root under 5 root under 5x line का equation क्या है root under 5x plus 2y equals to 3 root under 5 अब अगर इस origin से हम क्या कर ले perpendicular distance यह देखे अगर इस triangle का area यही जो triangle बन रहा है ना यह जो triangle बना है suppose कि यह a point है और यह b point है यही जो triangle बन रहा है इस triangle का area निकालना है तो triangle का area half based into perpendicular a b का length निकालना होगा a b का length निकालना होगा और यह perpendicular distance हम देख रहे है perpendicular distance कितना है तो perpendicular distance के लिए हम लोग कर लेंगे कि इस line का इस origin से perpendicular distance निकाल लेता है तो suppose किजिए कि यह o m होगा तो o m अगर हम निकालना चाहेंगे हम तो o m हमें क्या मिलेगा mod of root under 5 into 0 plus 2 into 0 minus 3 root under 5 divided by root under a square plus b square होता है यहनि कि root under 5 का square 5 और 2 का square 4 हो जाएगा और इसका mod तो यह आपको मिल गया 3 root under 5 divided by 3 that means this is root under 5 root under 5 यह distance मिल गया अब यह a b निकालना है आप जानते हो कि अगर कोई भी perpendicular यह जो origin है यह circle का center भी है तो center से perpendicular draw करते हैं तो a b chord को bisect करेगा तो हम बोल सकते हैं कि जो a b है हमारा a b का length यह क्या होगा यह two times of two times of a m हो जाएगा two times of a m हो जाएगा and this will be something like two times of square root of यह देखे radius का square and minus यह देखे om का square लिख सकते हैं क्या om का square and this is something like two times of radius का square तो 10 हो गया भई and minus om का square 5 हो गया तो this will be two root under five तो half base into perpendicular से area नहीं निकाल सकते हो area of triangle area of triangle क्या होगा half base कितना है भाई? base हमारे पास two root under five आ गया and perpendicular is something root under five तो यह two say two cancel five should be the answer सभी को समझ में आया क्या? everyone please reply is it clear to everyone? question कह रहा था कि एक circle दिया हुआ है जिसका equation x square plus y square equals to 10 और एक line दिया हुआ है root under x plus sorry root under five five into x plus two y equals to three root under five तो कह रहा है कि इस line ने इस circle को जिन दो point पर intersect किया है और origin को मिला कर जो triangle बन रहा है उस triangle का area क्या होना चाहिए तो triangle का area देखने के लिए हमने half base into perpendicular से find out किया अब यह perpendicular निकालने के लिए हमने line से origin का perpendicular distance निकाल दिया जो कि बहुत easy concept है यह दूसरा यह हमें सिर्फ आपको दो तरीके से करना था दो process थे इसके या तो आप point of intersection find out करते point of intersection find out करने में थोड़ा lengthy process हो जाया था ठीक है कर दो दो जाए था आप कर दो 53 कितने लोग किये थे 53 आ गया था आंसर 53 का आंसर आ गया था बहुत आसान सा है भाई देखिए मैं बता रहा हूँ बहुत आसान है यह कहरा एफ एक्स जो है 1 बाई 2 माईनस 10 पाई एक्स बाई 2 है और जी एक्स इतना है फंक्शन का एक छोटा सा कॉंसेट समझना था इसमें और यह कुश्यन ऐसा ही हो जाता है एफ एक्स दिया हुआ है 1 बाई 2 माईनस 10 पाई एक्स बाई 2 पाई एक्स बाई 2 और जी एक्स जो फंक्शन दे रखा है जी एक्स जो फंक्शन दे रखा है वो क्या था हमारे पास जी एक्स वो था त्री प्लस फोर एक्स माइनस फोरइक्स स्कार जी एक्स काम नहीं है लेकिन थ्प्रास देख लीजे ये कुछ domain रहा होगा, यानि कि x रहा होगा, f के through, हमें क्या मिला, ये fx मिला, और fx यहां मिलेगा actually, ठीक है, और fx के बाद, हमने g compose किया यहां पर, तो यहां पर f of gx मिलता है, sorry, g of fx, और अगर ये simply देखें, तो यही तो gov है, g of f, g of f है, इसका मतलब ये हुआ, कि जो, ये fx का, यानि f का जो range हुआ होगा, f का जो range है, वो इसके लिए domain की तरह work किया होगा, भाई, g of fx, g compose का fx, ये gov है, fog नहीं है, प्रतियोष, this is gov, not fog, ठीक है, यहाँ पर देखें, x के साथ fx, x को, देखें, हमने x element लिया, f function के through, ये क्या हो गया, fx हो गया, g function के through, अब यही f of gx हो जाएगा, तो ये बबु, gov होगा, कि fog होगा, बताओ तो, तो अब ये confusion में हो, तो इसको clear कर लिजे, no, this is something like g of fx, not f of gx, और यही standard composition होता है यहाँ पर, ठीक है, तो देखें, और यहाँ पर actually square root है, sorry, square root है, तो देखें, यहाँ पर fx जो है, वो क्या है, fx जो है, यानि कि f का अगर range निकाल लेंगे, f का जो range है, वो इसके लिए domain की तरह treat किया होगा, ठीक है, g की लिए domain की तरह work कर रहा है, ठीक है, और यह g के बाद fx जो है, fx कहाँ पर defined है, क्योंकि भाई, यह gov तभी define होगा, जब यह g define होगा, तो g का पहले domain निकाल लेंगे, क्या कर लेंगे, g का domain निकाल लेंगे, तो g का domain निकालने के लिए हम कहेंगे कि 3 plus 4x minus 4x square जो होगा, वो greater equal to 0 होना चाहिए, ठीक है, इस composition को define होने के लिए, यहाँ पर यह gov क्या होना चाहिए, define होना, sorry, g, g function define होना चाहिए, तो g function define कब होगा, जब यह माइनस एक बर multiply कर लिजे, तो 4x square minus 4x minus 3, यह less than and equal to 0 हो जाएगा, इसको अगर हम करते हैं, तो minus 12 हो जाएगा, तो इसको हम लिख सकते हैं, 4x square minus 6x plus 2x minus 3 and this is less than and equal to 0, 2x common निकाल लिजे, क्या मिलेगा, आपको 2x minus 3 मिल जाएगा, और plus 1 common निकालेंगे, तो आपको 2x minus 3 मिल जाएगा, यह less than and equal to 0 हो जाएगा, तो यहाँ से आप देखोगे कि आपको 2x plus 1 into, बताएगे तो यहाँ से interval find out करके बताओ तो, 2x minus 3, this is something less than and equal to 0, तो हम कहेंगे कि x हमारा जो है, वो बिलॉंग कर रहा है, minus 1 by 2 से 3 by 2 तक, इतना clear है क्या? इतना clear है? सभी को बताइए? ठीक है, इतना clear है, that means, अब इस composition के लिए gx है और इसी के लिए define है, इसका मतलब कि यह domain जो है, एक तरह का इसके लिए domain है, लेकिन इसके range है, तो इसका मतलब कि आपका effect जो है, यह कुछ इस तरह का हो गया, कि यह minus 1 by 2 से बड़ा हो जाएगा, और यह छोटा हो जाएगा इस से, 3 by 2 से, again इस golf को define होने के लिए, यहां से तो g define हो गया, g define होगा, तभी golf define होगा, और यह g जो है, इसके range पर depend कर रहा होगा, इसका range जो है, इसके range के, इसके corresponding x के बराबर आ रहा था, क्योंकि देखे, golf का जो composition है, directly x दे include हो गया, तो मैं आपके कह सकते हैं कि 1 by 2 minus 10 of pi x by 2, pi x by 2 less than and equal to 3 by 2, कर दीजे, दोनों तरफ 1 by 2 add कर दोगे, तो यहां पर minus 1 by 2 add कर लिजे, minus 1 by 2 add करोगे, तो इधर minus 1 हो जाएगा, और यहां पर यह क्या हो जाएगा, यह तो 0 हो गया, यानि कि minus 10 of pi x by 2, और यहां पर भी minus 1 by 2 add करेंगे, तो this is 1, और minus से multiply कर लिजे, तो again minus, this is 10 x, 10 of pi x by 2 into, sorry, less than or equal to 1, तो यह answer हो जाएगा, यहां से देखे, एक concept हम लोग सीखेंगे, यहां से concept हम generalize करते हैं, ठीक है, concept यह होगा भाई, concept यह होगा, कि अगर आपको fx given हो, fx क्या हो, given हो, देखिए, यह काम करेगा, और लगभग, इस तरह की question पूछे जा रहे हैं, तो इस concept को थोड़ा ध्यान से देखिए, अगर fx given हो, gx भी given हो, क्या है, gx भी given हो, ठीक है, और आपको g of fx का domain चाहिए, g of fx का domain चाहिए, तो पहले आप क्या कर लीजिए, इस gx का domain find out कर लीजिए, firstly, find the domain of gx, gx का domain find out कर लीजिए, and then, to define g of fx, gof को define करने के लिए, यहाँ पर fx को लाई करा दीजेगा, इसको domain में, fx जो लाई करेगा, domain of g लिख दे रहें, domain of g, clear है क्या सभी को, everyone please reply, ठीक है, यह concept होना चाहिए भई, यह concept याद रखोगे, इसके लिए अब, हाँ, minus 1 से 1 के बीच, यहाँ तो आही रहा है, so minus 1 से 1 के बीच, इसका domain आएगा, ठीक है, sorry, minus 1 से 1, यहाँ से, sorry, sorry, minus 5 by 4 कर लेंगे, यहाँ से, यह minus 1, तो minus, x निकाल ला है ना भई, minus 5 by 4 से 5 by 4 कर लेंगे, नहीं, नहीं, minus 1 से 1 नहीं, रुखे, यह जो left side में समझा है, इसको एक बर फिर से explain कर देजिए, ओके, मैं कर दे रहा हूँ, ठीक है, देखे, कभी भी अगर आपको fx गिवेन हो, और gx गिवेन हो, और gauf चाहिए, आपको क्या चाहिए, गauf चाहिए, तो आप पहले क्या कर लीजिए, gx का composition निकाल लीजिए, sorry, gx का domain ले लीजिए, तो gx का firstly domain find out कर लीजिए, और उस domain को इसमें लाई करेगा, याणि आपको fx जो है, इसके domain में लाई करेगा, ये कर लीजिए simply, domain को इसमें लाई कर लीजिए, ठीक है, तो कौन सा, यहाँ, अच्छा, इसके पहले आ जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर देखें, हमने अभी तक ये किया था, भई, हमने अभी छोड़ा हुआ था, minus 1 से 10 of pi x by 2 था, वो न, pi x by 2, less than and equal to, ये क्या हो गया, 1, तो दोनों तरफ 10 inverse ले लिजे, तो ये minus pi by 4 की value है, less than and equal to, ये pi x मिल जाएगा by 2, और ये मिल जाएगा pi by 4, pi से pi कैंसल होगा, 1 by 2 से 1 by 2 कैंसल होगा, तो minus, तो हम क्या करने, 2 से multiply भी कर लेंगे, तो minus 1 by 2 से x, और ये 1 by 2, तो b should be the answer, b क्या होना चाहिए भाई, answer होना चाहिए, ठीक है, minus 1 से 1 नहीं आएगा, प्रतियूश, ये कर लेंगे, वो तो 10 pi x by 2 की value आएथी न, domain के लिए x निकालते हैं, clear है क्या सभी को? चलिए, इसके बाद वाला question, question number 54 सबसे हो गया था क्या? इसको बताना पड़ेगा? चलिए, अच्छा, explain कर दे रहा हूँ, इसको बताऊंगा नहीं, ठीक है? क्या कर लीजिए, कि ये लिखा हुआ है, a plus b की value 5 pi by 4 है, और 10x जो है, fx जो है, cos x plus, sin x plus cos x है, देखिए, 54, fx दिया हुआ है, cos x, cos x upon sin x plus cos x है, उपर नीचे cos x से डिवाइड कर दीजे, तो आपको मिलेगा, this will be 1, and this is 1, cos x से डिवाइड कर रहे हैं, तो ये 1 plus tan x कर दे रहे हैं, देखिए, ये 1 हो जाएगा, और ये cos x से डिवाइड करने पर ये tan x हो जाएगा, यानि कि आपको simply मिलेगा कि जैसा x यहाँ पे रहेगा, वैसा x यहाँ पे, तो और दूसरा दिया हुआ है, तो यहां से आप, f of a या f of, दूसरा a plus b जो दिया हुआ है, वो दिया हुआ है, 5 pi by 4, 5 pi by 4, तो मैं यहां से कह सकते हैं कि भाई हमारे पास, यह जो a है, a equals to 5 pi by 4, minus b आ जाना चाहिए, minus b, तो यहां से मैं पूछ क्या रहा है, f a into f b पूछा हुआ है, क्या पूछा हुआ है, f a into f b, तो f a अगर आप देखोगे, f a, तो यह आपको मिल गया यहां पर, 1 upon 1 plus, यहां से अभी रूकी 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 रूकी, इसमें f operate कर लिजे, दोनों तरब f operate करेंगे, तो f a की जो value आएगी, वो आ जाएगा, f of 5 pi by 4, minus b, और अगर आप ध्यान से देखोगे, तो f of a is equal to, यहां पर 1 upon, this will be 1 plus 10 of 5 pi by 4, x के जगा पर यहां पर क्या है, 10 of 5 pi by 4, minus b, अब बन जाएगा भाई, यहां पर a और b का, यहां पर यह formula लगा लेंगे, यह कर लोगे, अब f a minus, यहां से हम लिख सकते हैं, कि f a equals to 1 upon, 1 upon, यहां आपको मिलेगा, 1 plus, यह 10 a, 10 a, यहांनी 10, 5 pi by 4, minus 10 b, आप कर लोगे सभी लोग, कोई बोल नहीं रहा है, भाई, 1 plus 10 a into 10 b, यहांनी 10, 5 pi by 4, into 10 b, सभी लोग बोलो, कि यह बोल रहा है, 10 pi by 4, 5 pi by 4 की value कितनी होगी, तो इसको 10, 5 pi by 4 को हम pi plus pi by 4 लिख सकते हैं क्या, तो यहांनी कि third quarter में चला गया, तो 10, third quarter में positive होता है, तो 10 pi by 4 simply 1 हो जाएगा, तो हम इसको लिख सकते हैं कि this will be 1 divided by 1 plus 1 minus 10 b upon 1 plus 10 b, तो this will be simply 1 plus 10 b उपर आ गया वही, 1 plus 10 b उपर आ गया और इधर आ जाएगा, 1 plus 10 b और minus, माइनस नहीं, प्लस हो जाएगा, 1 minus 10 b, 1 minus 10 b, 1 minus 10, यह 10 b, 10 b cancel, 2 मिल जाएगा, तो यह आपको मिल गया, 1 by 2 into 1 plus 10 of b divided by, नहीं, यही हो गया, ठीक है, तो अब आपको f a into f b चाहिए, f a into f b, इस साइड कर लेते हैं, f a कितना हो जाएगा भाई, तो 1 upon f a into f b कर रहे हैं, f a into f b, तो यह हो गया, 1 upon 1 plus 10 a into 1 upon 1 plus 10 b, यह 1 plus 10 f a की value भाई, यह भी आया है, f a की value यहां पर देखे, f a की value आप यह निकाल ले हो, इसको f a आपने बोला है न, तो f a की value यह भी आय हुई है, this is 1 by 2 into 1 plus 10 b into 1 by 1 plus 10 b, यह और यह cancel हो जाएगा, half should be the answer, ठीक है भई, 1 by 2 इसका answer होना चाहिए, 1 by 2 इसका answer होना चाहिए, आ रहा है क्या 1 by 2 option में है, of course है, तो 1 by 2 इसका answer हो जाएगा, समझ भाए हैं सभी को, question number 55 कितने लोग किये हो, question number 5 का answer क्या होना चाहिए, इसको भी बताना पड़ेगा वही दी है ना चलिए हाँ डी सही आंसर है इसको तो रख रख के देख सकते हो देखे कैसे मान लिजे एकस अगर निगेटिव हुआ एकस लेस देन जीरो ले ले ठीक है एकस लेस देन जीरो तो और पावर क्या मिलेगा निगेटिव मिलेगा तो देखे यहां और पावर निगेटिव और इसके पहले निगेटिव पॉजिटिव हो गया तो यह पॉजिटिव हो जाएगा भाई यह वाला पार्ट क्या हो जीरो से एक के बीच में तो 1-1 क्या होगा पॉजिटीव होगा फिर इसमें जानते हैं पावर बढ़ेगा तो वैल्यू घट जाएगी तो यह दोनों टर्म हमने ले लिया अब दूसरा लिख सकते हैं कि एकस का पावर फोर माइनस एकस का पावर नाइन यह वैलू क्या हो सबको आइड करेंगे तो अगेन पॉजिटीव हो जाएगा तो इस विल भी आप्शन से ही बना पाएंगे और एक से ज्यादा के लिए एक से ज्यादा के लिए यह वाला पॉजिटीव यह वाला पॉजिटीव और पॉजिटीव तो अबर रोल डी सुट भी दा आंसर सही है कि यह कुश्चन नमर 56 तो नहीं बताना पड़ेगा इधिंग तर्फटीएट कितना इस फिप्टीएट बता दें अब सिधे चलिए यह तो फिप्टीएट यहां पर देखते हैं इसलिए पर आगे तर्फटीएट क्या है अच्छा हां यह अच्छा कुश्चन था यह क्रिटिकल थिंकिंग कुश्चन है वाई यह कुश्चन अगर नहीं बना है तो कोई दिकत की बात नहीं है कह रहा है कि 5 डिजिट नमबर है 5 डिजिट नमबर है which are divisible by 6 6 से divisible है और नमबर कौन कौन से है भाई 0 1 3 4 0 1 3 4 6 7 ठीक है नमबर क्या क्या है यह देख लेते हैं नमबर है 0 1 3 4 6 7 यहीं नमबर है न भाई कंफर्म कर लिजे एक बार यहीं तो मुझे उधर करना पड़ेगा और 5 डिजिट का नमबर बनाना है 5 डिजिट नमबर होने चाहिए और 6 से डिजिबल होना चाहिए 6 से डिजिबल होना चाहिए 6 से डिजिबल होने के लिए इस नमबर को two से divisible होना पड़ेगा साथ ही आध three से divisible भी होना पड़ेगा इसमें तो किसी को कोई doubt नहीं है नव्हाई कि कोई number अगर six से divisible है तो दोनो end लिखेंगे यापे भैई ये end है, कि मतलब two से होना चाहिए and साथ ही साथ three से भी divisible होना चाहिए 2 से divisible होने के लिए unit place पर even number होने चाहिए क्या होने चाहिए भाई, even number होना चाहिए और 3 से divisible होने के लिए sum जो है, sum should be divisible by 3 number कितने दिये, 2, 4, 6, 6 number आपको दिया हुआ है और 5 digit का number बनाना है अब देखे, इसमें पहले sum करके देख लेते हैं कि किन-किन 5 numbers को add करते हैं तो आपको sum जो है, वो क्या मिलने वाला है, 3 set divisible मिलने वाला है एक बार add किजिए, 1 plus, sorry, 0 plus 1 plus 4 plus 6 plus 7 कितना मिल रहा है, जल्दी से बताइए तो, दूसरी बार ले लिजिए, 1 plus 3 plus 4 plus 6 plus 7 सभी लोग बताइए तो, देखो अभी तक कोई sum भी नहीं लिख के बता पया 13, 13, 4, 17, 17, 18, 18, 18, और यह 3 add किया हुआ है, तो 21 ठीक है भई, यानि पहले case में 18, यानि कि अगर ये 5 number लो गया, तो भी sum 3 से divisible होगा और ये 5 number लोगे, तो भी sum क्या होगा 3 से divisible होगा, अब हम पहला case, यानि इस pair को select करेंगे क्या करेंगे, इस pair के लिए, पेर नहीं बोलेंगे, इस set of numbers के लिए case हम लोग consider करते हैं तो 4, 5 number कौन ले रहा हूँ आप, 0, 1, 4, 6, 7, ठीक है भई, देखिया 1, 2, 3, 4, अब देखिये ये इस तरह के set of numbers लिए हुए है, 0, 1, 4, 6, 7, अब आपको sum check नहीं करना है कि 3 से divisible होगा कि नहीं, क्योंकि आपने ऐसे ही number लिए है, जो क्या हो रहा है, 3 से divisible हो रहा है, क्योंकि भई, जैसे ही place करोगे, तो sum of numbers तो obviously 3 से divisible होगा तो कहीं भी place करोगे तो कोई दिकत नहीं होगा इसको 2 से divisible होने के लिए इस unit place पर या तो 4 हो जाए या 6 हो जाए यानि कि इस place को हम 2 ways से ही fill कर पाएंगे ये बात clear होगी क्या सभी को ये बात clear है सभी को Everyone please reply Sir, 0 भी तो हो सकता है हो सकता है लेकिन अभी उसको consider नहीं किया है उसको थोड़े दिर बाद हम बताएंगे कि क्यों नहीं लिया हुआ है ठीक है थोड़े दिर बाद 0 भी हो सकता है बट मैंने अभी 0 नहीं लिया हुआ है ठीक है अच्छा question था लेकिन ठीक है अब हमने क्या किया कि यहाँ पे किसी भी चार प्लेस अब इस चारों प्लेस को factorial 4 वेज से हम लोग calculate कर सकते हैं क्या factorial 4 देखें repetition allowed नहीं है ध्यान से रखेगा ध्यान रखेगा तो अगर 4 और 6 को आपने किसी 2 में से एक को किसी एक को यहाँ पे फिल कर दिया तो 5 नमबर चार नमबर बचेंगे चार में से इस पर फिल कर दिया तो इस मैं बता रहा हूँ 0 मैंने क्यों फिल नहीं किया है let me explain तो इसके पहले थोड़ा सा यह बताईए कि यहां पर यह जो टोटल नंबर ओफ वेज होगा या नंबर्स बनेंगे फैक्टोरियल फोर इन्टु टू डैट मिस फोटी एट बनेगा क्या फोटी एट बनेगा लेकिन इस नंबर में यह हो गया कि भाई हमने वो नंबर्स भी काउंट कर लिये जिसमें जीरो यहां पर प्लेस हो गया था देखें यहां इस case में आपने ये भी include कर लिया है कि 0 यहां पर हो और पहले place को 4 और 6 से आपने fill किया था ठीक है तो 0 को यहां पर fix कर लिया इस case में ये include हो गया है इस case में ये include हो गया है तो अब क्या करेंगे इस 3 places को vacant places को factorial 3 ways से fill कर सकते हैं क्या ठीक है तो यह जो इस तरह का जो number बना जो यह 0 से start हो जाएगा 0 से start हो जाएगा और factorial और यह जो first place से 4 और 6 से था तो 2 into factorial 3 ways यानि factorial 3 को 6 6 into 12 यानि कि 12 numbers ऐसे जो हथे ऐसे हमें मिले है इस case में इस 48 में 12 number ऐसे मिले है जो actually four digit के number होंगे तो उनको क्या करना पड़ेगा subtract करना पड़ेगा उनको क्या करना पड़ेगा subtract करना पड़ेगा क्लियर है क्या सभी को क्लियर है को बोल नहीं रहा है अब जो लोग कह रहे थे कि सर जीरो भी होना चाहिए इसी number को अब हम इस तरह से ले लेते हैं इसी number को इस तरह से ले लेते हैं कि भाई हमने 0 को यहां पर fix कर दिया 0 को सिर्फ यहां पर fix कर दिया एक place में और 4 अब यहां पर चारो number कहीं पर भी fill कर देंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो अब rest जो 4 places है वो factorial 4 ways से calculate कर सकते हैं तो यह जो तरीका हो गया 24 हो गया ठीक है तो देखे एक required यह required लिख लीज़े इसको count करना है भाई यह भी count करेंगे ठीक है अब आपको ऐसे number मिल गये जो 3 से divisible था और और कितने से divisible था 3 और 2 से divisible है और साथी साथ उसका sum of numbers जो था 18 था sum of numbers क्या था 18 था अब यही काम आप इसके लिए करोगे यही काम किसके लिए करेंगे इसके लिए सेट of numbers इसके लिए अब आप आप लोग reply किजे आप सेट of numbers लीजे सेट of numbers कौन-कौन सा भई सेट of numbers 1, 3, 4, 6, 7 इस case में सभी लोग reply किजे तो कितना answer होगा सभी लोग reply किजे इस case में number of page कितने होगे सासवत का answer आगया और वो सही answer है good 41 मिलेगा इस case में भी 41 और एक ले लिजे एक ले लिजे ये वाला 0, 1, 3, 4 और 7 ये वाला ठीक है 6 वाला इसमें लिया था अब 3 वाले के साथ ये वाला सेट ले लिजे इसमें काउंट के लिए ये दोनों केस अगेन रिपीट होगा थोड़ा ध्यान रखिए यहां पर ये दोनों केस फिर से रिपीट होगा तो देखे इस सेट को अगर आप लोगे इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है भाई यूनिट प्लेस पर 4 और 6 रखने के बाद फैक्टोरियल 4 बचा तो इसके लिए जो कैलकुलेशन है फैक्टोरियल 4 इंटू 2 तो ये आपको मिल जाना है अगेन 48 ठीक है तो 48 मिला 24 मिला और 36 मिला दूसरे केस में 0 1 3 4 7 0 1 3 4 7 इसमें भी देखे वही जो मैंने बताया आपको की वो केस रिपीट कर लीजे क्या क्या करोगे आप हां देखे एक बार सिर्फ 4 यहां पे रखिए 4 यहां पे रखेंगे तो इसको फैक्टोरियल 4 वेज से हम लोग क्या कर सकते हैं फैक्टोरियल 4 वेज से फिल कर सकते हैं और इसमें वो भी नमबर आपको मिल गए है जिसमें 0 यहाँ पर आया था तो अब 0 को यहाँ पर fix कर दिए 4 को यहाँ पर fix कर दिए तो factorial 3 वेज से यह हो गया तो factorial 4 minus factorial 3 तो इस case में आपको 24 minus 6 18 मिल जाएगा ठीक है और एक बार 0 को unit place पर रख दीजे जीरो को unit place पर रख देंगे तो बाकी के जो बचे factorial 4 वेज से तो यहाँ से हो जाएगा 24 तो 24 प्लस तो अब total number of total number of ways कितना हो जाएगा देखिए यहाँ से मिला 24 यहाँ से मिल गया 18 18 इसके पहले आपने 18 इसके पहले 48 यह 48 था 36 था 24 36 24 फिर्टी एट 48 प्लस 24 प्लस 36 जोड़क बताये तो कितना आ रहा है 24 दोनी 48 48 और 48 चानवे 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 चातिस और अठारा चावण तो चानवे और चावण 150 सभी को समझ में आया क्या 0 वाला थोड़ा केस अलग से कंसिडर करते हैं भाई तो जब भी 6 से आये तो आप क्या करेंगे कि आप उसमें से से निकाले कि कितने कितने नंबर्स लेंगे कि सम आपको 3 से डिविजबल मिलना चाहिए ठीक है तो वो सभी केसे हमने यहां पर लेते हुए इसको सॉल्व कर दिया कितने लोग को लगता है कि फिर से रिपीट करने की जुरूरत है कि एवरिवन प्लीज रिप्लाई रिपीट कर दें र फॉर रिपीट और सी फॉर क्लियर लिख दीजे अगर सभी को क्लियर है तो अदर्वाइज एक बार फिर से एक्स्प्लेइन करेंगे इसको और लोग रिप्लाई कीजे भई अविनो कुंदन प्रतियुष चलिए पांच लोग का रिप्लाई आ गया लगभग क्लियर है चलिए ठीक है 58 हो गया 59 तो हो गया होगा भई इसके बाद कौन सा बताना पड़ेगा बता दीजे इसको छोड़ देते हो इसको क्या लिख सकते हो इसको लिख सकते हो सी जीरो प्लस सी वन एक्स प्लस सी टू एकस स्क्वाइर प्लस आगे लिखने की जड़त ही नहीं है क्योंकि स्क्वाइर वाला कॉपी सेंट ही लिया हुआ है लीनियर और स्कायर वाले का देखें लीनियर वाले जितने भी आपको pairs मिलेंगे उनको collect कीजिए लीनियर वाला pair यहां पर देखिए 1 into c1 c1 x के साथ मिलेगा यानिकी c1 और दूसरा linear मिलेगा minus 2 into c0 minus 2 into c0 into x मिल गया इनके साथ x मिलेगा तो यह लीनियर होला हो गया यानि कि A1 की जो वैल्यू है अब देखें C1 का मतल़ होता है N C1 N C1 की वैल्यू N हो जाएगी और माइनस C0 की वैल्यू 1 होती है तो 2 यह मिल गए आपको 2 ठीक है वाई यह समझ में आया ना तो N-2 A1 की वैल्यू मिलेगी और A2 की वैल्यू के लिए C2 X2 हो जाएगा फिर वन वाला कैंसे लीनियर को लीनियर वाले से मर्डिप्लाई कर लिजे तो माइनस 2 C1 हो जाएगा और क्वाड्रेटी को इसके कॉंस्टेंट टर्म से प्लस फाइव हो जाएगा यह X2 का कॉफिसेंट आया यह यह A2 हो जाएगा तो यह N C2 की वैलू कितनी होगी N into N minus 1 divided by 2 हो जाएगा minus 2 C1 की वैलू 2 C1 की वैलू N हो जाएगा क्योंकि C1 का मतलब यह N C2 का मतलब भाई N C2 होता है C1 का मतलब N C1 हो गया तो 2 N हो गया plus 5 अब नहीं कर लोगे क्या यहांसे N find out नहीं हो जाएगा यहांसे इसका whole square करके इसको compare कर देना N के form में equation मिलेगा उसको solve कर लेंगे आगे solve करने की जोड़त नहीं है ना भाई चलिए को नमर 61 कितने लोगों ने किया था यह नहीं पढ़ा है नहीं पढ़ा है देखे पढ़ लीजिए थोड़ा सा में ही हो जाएगा देखे यह जो operation बोलते हैं यह जो यह जो यह जो symbol है इसको बोलते conditional statement यह conditional logical statement बोलते हैं क्या बोलते हैं conditional statement क्या होता है conditional statement यह मैं पढ़ाऊंगा आप लोग को logical reasoning में ठीक है इसमें एक ही चीज याद करना होगा बस एक यह बाद वाला गलत तो गलत बाकी सब सही यह याद रखिएगा देखे कैसे माल लिजे P&Q दो statements है P&Q दो statements है truth table आपने पढ़ा होगा और operation के लिए and operation के लिए non operation के लिए and operation के लिए modern physics में पढ़ाएगा है क्या नहीं तो देखें यहाँ पर सपोज कि यह कोई भी statement बोलते हैं तो या तो यह true हो सकता है या false हो सकता है तो पहला true और दूसरा भी true मान लिए आपने दूसरा मान लिए कि अगर यह false होता है तो यह true हो जाता है तीसरा case ले सकते हैं कि अगर यह true हो रहा है यह false हो जा रहा है और चौथा case मान सकते हैं कि दोनों false हो जाएं क्या हो जाएं दोनों false हो जाएं ठीक है अब इस operation को इसको ऐसे भी indicate कर सकते हैं बाद वाला गलत तो गलत बाद वाला गलत यानि कि और क्यू बाद वाला statement गलत कौन सा है इसमें है ठीक है सिर्फ बाद वाला गलत तो अगर यह गलत है तो गलत होगा बाकि सब इसके जो truth table है वह सही होने चाहिए ठीक है भई तो कहीं भी conditional मिले तो अगर बाद वाला statement गलत है तो पूरा का पूरा implication गलत होगा पूरा का पूरा implication गलत होगा और अगर दोनों implication गलत है तो सही है यह statement ठीक है भई यह clear है क्या सभी को नहीं समझ माया reply करते रहिए तब पता चलेगा हमें न अब देखो क्या हो गया कोई reply ही नहीं कर रहा है चलिए एक का reply आ गया तो अच्छा एक बार एक बार मैं explain कर दूंगा और ठीक है बस आपको याद रखना होगा जैसे head और tail में पहले कोई में head तो दूसरे कोई में tail ऐसे करते हो न तो दो statement अगर है अगर मालीजे राम और स्याम है अगर राम सही बिल राम और स्याम के दो statements बोल रहे हैं तो सकता है कि या तो राम का statement सही हो और स्याम का भी statement सही हो राम का सही हो स्याम का गलत हो राम का गलत हो स्याम का सही हो या दोनों का गलत हो इस तरह से यही कर दिया अब इसमें order रखना है भाई P and Q कौन पहले है कौन बाद में यह ध्यान रखना है तो परक नहीं पड़ता है कि यह पहले वाला स्टेटमेंट कैसा है अगर बाद वाला स्टेटमेंट गलत है और पहले वाला स्टेटमेंट सही है तो यह पूरा का पूरा implication गलत होगा और बाकी कुछ भी रहे तो आपको सही ट्रिक करना है यहां पर लिखा हुआ है P implies negation P negation P and and दूसरा क्या दिये हुआ है negation P implies P दूसरा दिये हुआ है negation P implies P negation के बारे में आप थोड़ा समझ दीजिए negation क्या होता है भई नगेशन का मतलब होता है ultra अगर हम बोल रहे हैं कि हमने कोई statement बोला कि true तो उसका negation false हो जाएगा false का negation true हो जाएगा तो इसमें एक ही statement इस question को बहुत आसान कर दिया हुआ है suppose कीजिए कि P है P है तो negation और negation P थोड़ा सा इस साइड लिखना पड़ेगा P होगा और negation P होगा ठीक है तो अगर हमने P लिया हुआ है अगर हमने मान लिजे P लिया हुआ है true तो इसका negation क्या हो जाएगा भई बताओ तो सभी लोग write everyone please everyone please reply false हो जाएगा वेडन कुंदर और अगर false लिया है तो इसका negation जो है true हो जाएगा ठीक है अब क्या करते हैं P implies negation P ले लेते हैं P implies negation P P implies negation P देखिए बाद वाला गलत तो गलत हो जाएगा भई बाद वाला गलत है तो गलत कर दिया बाकी सही कर दिया दूसरा क्या करना है अब negation P को पहले रखना है और फिर implies करना है P को negation P तो देखे, negation P ये है अब इधर से आपको इधर जाना है तो देखे, बाद वाला सही है इसमें, तो ये सही हो जाएगा इसमें बाद वाला क्या है? गलत है, तो गलत हो जाएगा P negation अब देखे, end operation के बारे में जान जाएए P और Q अगर ले रहे हो आप P और Q तो end operation कहता है कि दोनों अगर सही है तो सही होंगे ये end operation है दोनों सही तो सही और दोनों में से कोई ये गलत तो गलत ठीक है? अगर माल लिजे यहाँ पे जैसे इसका हम ये निकालना चाहते है P and Q की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर P and Q की तो देखे, दोनों सही है तो इसका logical truth सही हो जाएगा दोनों में से एक गलत हो गया तो ये गलत, ये भी गलत और दोनों सही, तो सही हो जाएगा ठीक है वई, तो यहाँ पे देख रहे हैं दोनों में से एक गलत है तो हमेशा ये false और false हो गया ठीक है, इसी को बोलते है contradiction, यहाँ पे आप कुछ भी statement अपना कुछ भी ले रहे हो लेकिन हमेशा false सी result आता है ठीक है, results always results always always shows fallacy result क्या कर रहा है, fallacy सो कर रहा है, तो कोई भी statement आप सही बोले या गलत बोले result हमेशा गलत आ रहा है तो इसका मतलब क्या होगा उसी को बोलते हैं कि यह contradiction है यह क्या बोलते हैं, contradiction statement है, ठीक है तो एक भाई, इन्वर्सल टूथ होता है उसका just opposite है यह तो यह contradiction हो गया तो option number B should be correct option number B क्या होना चाहिए, इस case में correct होना चाहिए, कि यह statement है, या proposition है proposition क्या बोलते हैं combination of statements को तो इसका combination है या proposition है वो contradiction होना चाहिए, ठीक है इसको detail में हम लोग देखेंगे अभी गमराने की जूरत नहीं है, इसको detail में देखेंगे question number two सभी कोई साथ हो गया क्या question number two कुछ नहीं है, इसको हम लोग देखेंगे इसको भी देखेंगे इसमें इसमें एक formula होता है, ठीक है भाई formula यूज कर लेंगे सिधे answer आ जाएगा formula देख लेंगे इसका answer आ जाएगा, ठीक है पहले आपको इसमें combined mean निकालना पड़ेगा, combined mean जो होता है n1 x1 plus n2 x2 divided by n1 plus n2 हो जाता है ठीक है, और फिर combined sigma निकालना पड़ेगा, combined variance निकालना पड़ेगा, तो इसको बोलते है n1 sigma square d1 square plus तो इसको छोड़ देते हैं, इसको हम उसी के साथ देखेंगे दूसरा क्या हो जाएगा, इसमें n2 into sigma sigma 2 square d2 square divided by n1 plus n2, ठीक है तो sigma variance का variance को denote करता है, तो आपको combined variance निकालना इसमें, तो पहले यह formula apply करके तब यह apply करना होगा, इसको देख लेंगे बाद में, ठीक है, एकदम formula based question है, और सबसे आसान question है इस पूरे test का, ठीक है भई? इसके बाद कौन सा बताना है, बताईए, कोई reply नहीं कर रहा है, प्रतिऊश कुंदन सासवत, बताऊ भई, इसके बाद कौन सा? 68, 68, 68 भई छोड़ने के लिए दिया गया था, क्यूंकि यह बहुत calculated है, ठीक है, आप करना चाओ, time बचे, देखे, आपको यही सब सीखना है, कि कैसे, यहां पर time बचाया जाए, आपको बस कुछ, मतलब, आप product समझ बाओ, तो product समझ सकते हो, ठीक है, आपको S1 पहले निका सब्सक्राइब हो जाएगा, तो यह question एक समय में छोड़ने के लिए था, पहला attempt में, और S3 भी है, वो है alpha q plus beta q, ठीक है, यह calculated हो जाएगा, जो काम आप करेंगे, वही काम हम भी करेंगे, आपर रख के, हो सकता है property वगरा लगाए, और इसको solve कर सके, ठीक है, इसको property से कोई जितना जल्डी solve कर दे, वही, सही होगा, ठीक है वही, समझ में आया, जिसने पूछा था वही, यह first attempt में, यह question leave करने वाला था, अगर जिसने इस question को try किया है, first attempt में, वो be prepare कि आप अपना थोड़ा सा method बदली, first attempt में question को approach करने के लिए, ठीक है, कोई दिकत नहीं है न वही इस question को solve कर सकते हैं, यहाँ पे value रख देंगे, और रख के property लगा के देख सकते हैं कि property से simple हो रहा है की नहीं, अगर property से simple नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब calculated है, ठीक है, मैंने calculation किया था, तो lendी जा रहा था, ठीक है, जाने के बदद C option आ रहा था, इसका C answer सही आ रहा था, option number C जो है, वो सही आ रहा था, तो काफी अच्छा कासा, डेर्ष दो पेज में गया है, तो calculation होगा, बाखी determinant वगरे solve करना सभी लोग जानते हो, ठीक है, question number 66, किसने कुंदन ने पूछा हुआ है, ठीक है, यह मतलब यह कुछ ऐसा है, कि A जो है, X, Y है, simply यह कह रहा है, where X जो है, वो 1 है, तो Y जो है, X square प्लस X प्लस 10 है, तो और tangent at A, cuts the X axis at B, the value of OA.AB, OA.AB की value क्या होगी, आसान सा question है, वही, sorry, देखें, दिया हुआ है, A जो है, X की value 1, Y, देखें, X, Y दिया हुआ है, और X की value 1 दे रखा है, तो 1, Y भी बोल सकते हैं, और Y की जो value है, भई, X square प्लस X प्लस 10 है, तो यहां से X की value 1 रखेंगे, तो 1 का square 1, 1 प्लस 1, 2, 2, 2, 2 प्लस 10, 12 हो गया, तो 1, 12 हो गया, अब इसी पर tangent की बात कर रहा है, तो dy by dx निकाल लीजे, at X equals to 1 पर, तो dy by dx क्या होगा, यह 2X प्लस 1 हो गया, तो this will be, M की जो value slope जो होगा, at X equals to 1, यह 3 हो जाएगा, तो यहां से Y minus 12, equation of tangent निकलने जा रहे हैं, Y minus 12 into M की value 3, X minus 1, तो यह आपको मिल गया Y equals to 3X, यह minus 3 हो गया, और इस साइट plus 12 आएगा, तो plus 9 हो जाएगा, यह सभी को समझ में आया क्या, अब यह जो tangent है, this tangent, this tangent, this tangent, intersect, intersect, X axis, X axis, at B, किस पर कर रहा है भाई, B पर, X axis को ही कर रहा है न भाई, 66, हाँ, X axis, at B, तो अगर B पर X axis को यह touch कर रहा है, तो X axis पर Y coordinate क्या हो जाना चाहिए, जीरो हो जाना चाहिए, तो Y coordinate जीरो कर लिजे, तो 3X plus 9 equals to 0, तो हमें यह जो value मिलेगा, कि X की जो value होगी, वो minus 3 हो जाएगा, X की value minus 3 हो जाएगा, तो यहां से अगर हम देखें, तो A, A का जो position vector है, यह आया है, तो OA vector हमारे पास यह हो जाएगा, OA vector जो होगा, I cap plus 12 J cap हो जाएगा, और अगर हम B की बात करें, तो X axis पर इतना कर रहा है, तो minus 3 पर, तो minus 3, जो point B जो होगा, वो minus 3, 0 हो जाना चाहिए भाई, तो OB जो होगा, position vector of OB, यह हो जाएगा, minus 3 I cap, तो अगर हम AB की बात करेंगे, अगर AB की, position vector AB, तो यह मिलेगा, position vector of B, minus position vector of A, OA, position vector of OA, position of vector OA, minus 3 I हो जाएगा, और यह minus I cap, minus 12 J cap हो जाएगा, तो यह मिल जाएगा, minus 4 I cap, और minus 12 J cap, सभी को समझ मैं है भाई, अब दोनों का dot ले लीजे, किसका, किसका dot चाहिए, OA.AB, OA.AB की corresponding component को multiply कर लीजे, क्या मिलेगा आपको, minus 4 हो जाएगा, यह, minus 4, and they say something like, minus 144, 144, so this is minus 148, so this minus 148 should be the answer, सभी को समझ मैं आया क्या, एक हम simple सा concept था है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं होना चाहिए था, आप लोग को intersection वगरा सब नहीं निकालने आया, चलिए, इसके बाद कौण सा question, इसके बाद तो कोई question बताने लाइक नहीं लग रहा है मेरे को, बक्की आप लोग बता दीजे, 70 तक किसी को कोई doubt, हो गया, चलिए, इसके बाद देखते हैं, 70 to 75, सर, 69 एक पर देख लिजिया, अच्छा, 69, ओके, 69 कह रहा है, कि इफ दे टैंजेंट, इफ दे टैंजेंट अब दे कर्व 2Y स्क्वाइर प्लस AX स्क्वाइर प्लस X क्यूव, एड पॉइंट अ, कॉमा ए, कॉइंट अफ इंटर्सेट अलफा कॉमा बीटा ओन दे कॉडिनेट एक्सेश, एक्सेश सच्वाइर प्लस बीटा स्क्वाइर प्लस बीटा स्क्वाइर इक्वर्स टू 61, देन A is, आसान कॉश्चन है भाई, देखिए, कैसे करेंगे, पहले टैंजेंट की बात कर रहा है, तो टैंजेंट एट A निकाल लेते हैं, तो उसके लिए dy by dx निकालना पड़ेगा, differentiate कर दीजे इसको, तो क्या मिल जाएगा, 6y square, 6y square, into y dash, 6y square into y dash, equals to, 2a, 2ax, और, प्लस, 3, x square, ठीक है भाई, तो हम y dash की जो value बोल पाएंगे, y dash, तो यह हमें मिल जाएगा, 2ax, प्लस, 3x square, divided by, divided by, 6y square, आपको जो dy by dx निकालना है, वो a, a पर निकालना है, a, a पर, तो यह जो value होगी, देखे, a यहाँ पे रखेंगे, तो 2a square, और यहाँ पर, तो यह कितना हो जाएगा, something 5 by 6 हो जाएगा, क्या, 5 by 6, क्लिर है क्या, तो अब यहाँ से equation लिख सकते हैं, हम tangent का, y minus a, into 5 by 6, x minus a, ठीक है, x intercept निकालने के लिए क्या कर लोगे, आप y को 0 करा दोगे, y को 0 करा दोगे, और y intercept निकालने के लिए, x को 0 करा दोगे, ठीक है, तो उस case में, a को alpha मान लिजिएगा, और दूसरे को beta मान लिजिएगा, दोनों expression a के term में आएगे, दोनों का alpha और beta, यह इस वाले equation से, आप a की value find out कर लेगा, a option सही होना चाहिए इसका, option number a सही होना चाहिए, जुनों ने पूछा था, समझ में आया क्या उनको, या सर्व, ओक्य, चलिए, next question देखते हैं, चलिए, question number 71, 72, 73, इसमें से कौन कौन बनाये हो, बताईए, इधर हो गया सभी को, सर 71 और 73 बता दीजिए, 71 और 73, 73 पहले बता देते हैं, देखें, आप जानते हो कि, minus a से, plus a f x जो है, वो या तो 0 होगा, अगर 0 होगा कब, जब a f हमारा क्या हो, odd हो, और ये 2 times of, 0 to a हो जाएगा, whenever this a is, sorry, a बोलने, f x is, even, तो हमें ये, simply function चेक करना है, कि ये even है, कि odd है, let's say कि function हमारा, capital f x है, capital f x, और capital f x की वो, जो value है, f x, plus f of, minus x, into, क्या है, g x, g x, minus, g of minus x, तो f of minus x, x को minus x से replace कीजिए, तो ये आपको मिल जाएगा, f of minus x, plus, f of minus minus plus हो जाएगा ये, यहाँ पर, g of minus x, और ये minus, g of, ये minus minus plus x हो जाएगा, तो देखें यहाँ पर, ये order थोड़ा सा missing होगा, यहाँ से minus common निकाल लेते हो, तो उस minus को बाहर कर दीजे, इस वाले पर कोई फर्क नहीं पड़ा है, इसको अभी भी f x plus, f x plus f of minus x लिख सकते हो, और अब दूसरा वाला जो pair है, वो आपको मिल जाएगा, g of x पहले लिख लिजे, and minus of g of minus x, और यही value हमारे पास capital f x के बराबर है, तो capital of minus of capital f x, यानि कि आपने f of minus x की जो value है, वो किसके बराबर दिखा दिया, minus of capital f x के बराबर, that means, जो given integrand है, integrand वो क्या है, odd function है भई, यह क्या है, odd function है, so इसका answer क्या होना चाहिए, 0 होना चाहिए, ठीक है, अब दीकिए यहाँ पर यह आपको समझना चाहिए था, कि director circle किसको बोलते हैं, director circle किसको बोलते हैं, तो director circle वैसे line को बोलते हैं, tangent जो है, वो perpendicular हो, the locus of the points, where the tangents are perpendicular to each other, तो आप देख रहे हो कि, इसका जो फॉकी है, वो कहाँ पर लाई कर रहा है, 1, 1, 3, 3, इसका मतलब y equals to x पर लाई कर रहा है, इसका फॉकी, इस तरह से, इस तरीके से, ठीक है, तो इसका जो कुछ, अगर हम ellipse बनाएंगे, देखे, exact तो नहीं दिखेगा, लेकिन, इसको यह touch करता हुगा आएगा, यह कुछ ऐसे बनेगा, ठीक है भई, यह ellipse बनेगा, इसमें यह देखेंगे कि, x axis और y axis दोनों क्या होंगे, tangent हो जाएंगे, x axis और y axis दोनों, tangent हो जाएगा, और यह tangent कहां से हो जाएगा, 0 से, यानि कि 0 जो है, pair of tangent हो जाएगा, तो यह 1,1 हो गया, ठीक है, और यह, sorry, focky जो है, यह 3,3 है, तो आपको यह देखना है, कि just इसके mid में इसका center हो जाएगा, just इसके mid में क्या हो जाएगा, center हो जाएगा, तो mid में center कितना होगा, इन दोनों का mid point 2,2 आ रहा है, तो अब इसको, इस point को, यह जो 0,0 है, यह point of intersection है, perpendicular tangent का, तो इस दोनों को मिला कर, जो circle बनेगा, उसी को बोलेंगे director circle, ठीक है, director circle, तो उसका, देख लिएजे, यह radius कितना हो जाएगा, radius जो होगा, 2 unit हो जाएगा, तो pi r square होता है, तो pi 2 square, यहनि कि, 4 pi should be the answer, तो a की value 4 वा जानी चाहिए, ठीक है, अभी हम लोग geometry पढ़ेंगे, तो इस तरह के concept को, फिर से repeat करेंगे, director circle, अब यह बात आए, कि director circle भाई, हमेशा circle होता है क्या, तो नहीं होता है, लेकिन इस case में, circle ही होता है, ठीक है, पैरा बोला के case में, director circle का equation, straight line आता है, बाकी इन सब में, lines नहीं आएगा, समझ में आएगा क्या सभी को, और कोई, 71 से 75 के बीच में, कि अएगा क्या सब में, नहीं फोर ही आंसर आना चाहिए, यह incorrect answer दिया हुआ है, फोर ही आंसर आएगा, 8 नहीं आएगा, ठीक है, clear है क्या सभी को, midpoint I think निकालने में दिकत होगा, वो 4,4 निकाला गया, जबकि midpoint 2,2 आएगा, ठीक है, तो यह 2 जो है, वही यही radius होगा, तो 2 का square 4 हो जाएगा न भाई, πाई R square होता है, पाई तो लिया हुआ है, R square का मतलब, कि 2 का square 4, तो A जो है, 4 के बराबर आना चाहिए, 4 should be the correct answer, ठीक है, इन correct answer दिया हुआ है, आपके यह solution sit में, ठीक है, चलिए, clear है क्या सभी को अब, सर, सर, ओरीजिन से, 0.2 का जो distance हो, वो सर, 2 root 2 होगा न, सर, ओरीजिन से, सर, radius कहां से लिया है, सर, वो, अच्छा, अच्छा, यह 2 है, तो, यह 0.2 का मा 2 होगा, थैंक्यू, थैंक्यू, हाँ, सही, एक्स कॉर्डिनेट, 2 हो गया, वाई, तो 2 root 2 हो गया distance, थैंक्यू, थैंक्यू, 2, 2 root 2 हो जाएगा, तो इसका square, 8 आजाएगा, हाँ, सही है, ठीक है, मैंने direct, इसी को मान के बना दिया, जबकि, radius, यह distance, जो है, 2 root 2 हो जाएगा, न, सही, सही, और कोई, इसमें से, 73 तो हो गया, 72, 74, 75, हो जाएगा, कैस अभी का, यह देखिए, question number 74, Bernoulli trial है, मैंने इस ताइब का question बताया होगा, आपको, ठीक है, शल यह तब, बाबाए व्रीवन, लाएगा का जाएब काoryता हो, अबाए पिर। ऑ कताई लंएब मा leursिए, आएबाबाबादान